तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को फिर से एक वैसे ही शॉर्टकट बिजनेस के बारे में बताऊंगा जिसमें आपको इन्वेस्टमेंट बहुत ही कम, मान के चलिए कि आप डेली के खर्चे आप जो हज़ार दो हज़ार रुपये, हज़ार रुपये इसके लिए बहुत ही ज़्यादा होंगे। यानी कि डेली आप जो हज़ार रुपये इधर उधर इन्वेस्ट कर देते हैं, इधर उधर खर्च कर देते हैं, पार्टी में खर्च कर देते हैं, वो पैसों को आप इन्वेस्ट करके आप कैसे जो है वो छोटा सा बिजनेस शुरू कर सकते हैं, अच्छे खासे जो है आप उससे प्रॉफिट भी कमा सकते हैं। और इस बिजनेस को करने के लिए इसमें आपको कोई मशीन का जो है वो रिक्वायरमेंट नहीं होगा और किसी प्रकार का जो है बड़ा सा इन्वेस्टमेंट नहीं करना होगा, बस छोटा सा, जैसे कि मैंने बताया डेली के खर्चों से जो है आप इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं और करके धीरे धीरे आप इसको बहुत बड़े एक कंपनी का रूप दे सकते हैं। अच्छा खासा जो है इससे आप जो प्रॉफिट मार्केट में कमा सकते हैं। आपका प्रोडक्ट जो बनेगा, जो प्रोडक्ट आप अपने घर पे तैयार कीजिएगा, उसका जो है डिमांड मार्केट में बहुत ही ज़्यादा होगा और उससे जो है आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वीडियोस देखते हैं और वीडियो देख के नीचे आलतू फालतू जो है वो लोग कमेंट कर देते हैं। तो आप जानते हैं ये किस टाइप के लोग हैं? ये उस कैटेगरी के लोग हैं जिनका काम है केवल यूट्यूब पे जो है वीडियो देखना। ये लोग केवल अपने मनोरंजन के लिए जो है यूट्यूब पे वीडियोस देखते हैं, इनको कुछ सीखने से और कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। ये लोग कुछ करेंगे नहीं और अभी भी वीडियो देख रहे हैं, पहले भी ये वीडियो ही देख रहे थे और आने वाले समय में भी ये केवल वीडियो ही देखेंगे। जिसके अंदर कोई जज्बा होता है कि हमको कोई बिजनेस करना है, कुछ करना है, वो लोग करके दिखाते हैं। लेकिन जिनको कुछ नहीं करना होता है वो अदर लोगों को, जो लोग दूसरे लोग हैं उन लोगों को जो करना चाहते हैं उन लोगों को भी वो लोग भड़काते हैं कि ये गलत है, ऐसा है, वैसा है। मैं उन लोगों से एक बात पूछना चाहता हूं कि आप जैसे कमेंट कर देते हो बिजनेस अच्छा नहीं है, ये है वो है, आप एक बात हमको बताओ, आप बिना पैसे के कौन सा बिजनेस कर सकते हो? क्या आप चाहते हो कि आप टाटा ग्रुप में, अडानी में और जो है अंबानी के कंपनी आप खरीद लोगे बिना पैसे के, आपको फ्री में मिल जाएगा? वो लोग भी बहुत मेहनत किए थे, बहुत स्ट्रगल किए थे, फिर आज वहां पे पहुंचे हैं। आप लोग उनका जीवनी एक बार उठा के पढ़ो, जो लोग ये आलतू फालतू कमेंट करते हैं, जानते कुछ है नहीं, बस केवल वीडियो के नीचे कुछ ना अनाप शनाप कमेंट कर देना है। जो लोग बिजनेस को जो है मोटिवेट हो रहे हैं, बिजनेस की तरफ अग्रसर हो रहे हैं, उन लोगों को केवल भड़काना है, अपने कुछ करेंगे नहीं और किसी और को करने नहीं देंगे। और ऐसे ही लोग जो है वो समाज में पिछड़े के पिछड़े रह जाते हैं। और जो लोग जो है वीडियो देखते हैं, समझते हैं और उस कंसेप्ट को समझ के उसी कंसेप्ट पर ना करके दूसरे कंसेप्ट से भी करके और अपने बिजनेस को जो लोग मेहनत से अपने ऊंचाइयों तक लेके जाते हैं, नया मुकाम हासिल करते हैं, वो लोग अपने लाइफ में जो है बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें कर लेते हैं। और जो लोग इस तरीके से वीडियो देखते रहते हैं वो केवल वीडियो देखते ही रह जाते हैं और केवल कमेंट ही करते रह जाते हैं। तो अगर आपको समझ में आता है तो कोई अच्छा सा कमेंट कीजिए, अगर नहीं समझ में आता है तो फालतू का कमेंट किसी वीडियो पे ना कीजिए। इससे जो है जिन लोगों का मोटिवेशन हुआ रहता है बिजनेस करने के लिए, वो वो लोग जो है थोड़ा सा डिमोटिवेट हो जाते हैं कि आप बिना पैसे का बिजनेस करने वाले हो और बिना पैसे के आप बहुत बड़े बिजनेस कैसे कर सकते हो। अगर इतना बड़ा आपके पास इन्वेस्टमेंट है तो मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि मेरे चैनल पर जो है बहुत सारा जो है वीडियो है जिससे आप इन्वेस्टमेंट करके बड़े बड़े कंपनी लगा सकते हो, बड़े बड़े प्रोडक्ट बना सकते हो। तो अगर उतना उतना पैसा आपके पास है, उतना इन्वेस्टमेंट है, तो आपको वीडियो देखने का जरूरत ही नहीं है। आप कोई भी मशीन लगा के अच्छा खासा जो है वो प्रोडक्शन करके आप पैसे कमा सकते हो। लेकिन बात तब आती है जो लोग मिडिल क्लास फैमिली से हैं, जो लोग जॉब के लिए इधर उधर भटक रहे हैं, जिनके पास कुछ नहीं है, उन लोगों का प्रॉब्लम जो है वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है। उनके पास पैसे भी नहीं है, कोई जॉब भी नहीं है, तो फिर वो लोग बिजनेस कैसे करेंगे। तो हम लोग दिन रात जो है रिसर्च इसी का करते रहते हैं। लोगों के पास जो है पैसे नहीं है, उन लोगों को कैसे एक नया बिजनेस दिया जाए, यूनिक बिजनेस दिया जाए। हम आप लोगों को ऐसे ही बिजनेस से रूबरू कराते हैं जो बिजनेस जो है मार्केट में बिल्कुल नया हो। अगर जो बिजनेस पहले से मार्केट में चल रहा है फिर उसी बिजनेस को आप कीजिएगा तो उससे कैसे फायदा होगा। तो मैं आप लोगों के लिए जो है नया नया बिजनेस लेके आते रहता हूं। तो दोस्तों आपको इन फालतू लोगों के जो है कमेंट के चक्कर में नहीं पड़ना है, बस आपको जो है अपने माइंड को जो है सीधे बिजनेस पे कॉन्सेंट्रेट करना है और कॉन्सेंट्रेट करके अपने जो है मंजिल को पाने के लिए अपने रास्ते की तरफ चलना है। ये आलतू फालतू लोगों के बातों पर ध्यान आपको नहीं देना है। दोस्तों चलिए आपका ज़्यादा समय नहीं इन्वेस्ट करेंगे, जल्दी से वीडियो का शुरुआत करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे बिल्कुल छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, ताकि इस तरीके का बिजनेस से रिलेटेड जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें, नई कोई जानकारी आप लोगों को देना चाहें, उसका नोटिफिकेशन आपको जाए, आप उस वीडियो को देख सकें। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं बिजनेस की तरफ। आपको बिजनेस के बारे में बताते हैं कि आज का जो बिजनेस है कौन सा बिजनेस होने वाला है और किस तरीके से इस बिजनेस को आप करके खुद से अकेले, अगर आप हाउस वाइफ हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको अपने घर से कर सकती हैं और करके अच्छे खासे पैसे कमा सकती हैं। तो कोई भी हो, चाहे जो कोई भी हो, इस बिजनेस को आसानी से कर सकता है और करके इससे अच्छे खासे प्रॉफिट वो कमा सकता है। और मैंने पहले भी बताया, अभी भी कह रहा हूं कि इसमें आपको कोई भी मशीन नहीं लगाना है। ये जो है ये प्रोडक्ट आपके घर में तैयार होने वाला प्रोडक्ट है और घर में प्रोडक्ट तैयार करके आप अच्छे खासे प्रॉफिट कमाएंगे। कैसे कमाएंगे आप ध्यानपूर्वक देखिए, मैं सारी बातें बता रहा हूं। आपने टमाटर देखा होगा मार्केट में जो है, जब भी आप मार्केट जाते हैं बहुत सारे जो है वो बड़े बड़े टमाटर, छोटे छोटे टमाटर भी आते हैं, मतलब अच्छे वैरायटी के टमाटर जो है आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएंगे। दोस्तों मार्केट से अच्छे वैरायटी के, अच्छे नस्ल के जो है टमाटर अच्छे अच्छे देख के, एक भी सड़े नहीं होने चाहिए, खराब नहीं होने चाहिए, फ्रेश टमाटर जो है आपको खरीद लेने हैं। और टमाटर खरीद के जो क्या करना है आपको, उसके बाद से उसको अच्छे तरीके से वॉश करना होगा, क्योंकि आपका जो प्रोडक्ट है वो टमाटर से ही तैयार होने वाला है। आपको टमाटर को अच्छे तरीके से वॉश करने के बाद फिर क्या करना होगा, आपको टमाटर को पतले पतले पीसेस में, जिस तरीके से चिप्स का शेप मन करे या जिस शेप में चाहे उस शेप में उसको पतले पतले पीसेस में जो है उसको कट कर लीजिए। टमाटर को आपको पतले पतले पीसेज में जो है उसको कट कर लेने हैं और कट करके उसको जो है अच्छे तरीके से एक जगह स्टोर करना है। फिर आपको क्या करना है कि जितना टमाटर का आपने पीसेज कट करके रखा हुआ है वो सारे पीसेज को जो है धूप में, जहां पे धूप, फ्रेश धूप जो है ज़्यादा समय तक जहां पे धूप रहता हो, क्योंकि धूप आपको बहुत ज़रूरत है इस काम को करने के लिए। अगर धूप नहीं है, आप इस काम को करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जो है वो एक छोटा सा मशीन लेना होगा। माइक्रोवेव अगर आपके पास है तो आप इसको आसानी से जो है वो ड्राई कर सकते हैं, नहीं तो आपको क्या करना होगा, इसको धूप में, फ्रेश धूप में जो है आपको इसको एक कपड़े पे, पेपर पे, कुछ भी की सहायता से जो है इसको अच्छे तरीके से सुखा लेना है। दोस्तों एक बात का ध्यान रहे कि इसको अच्छे तरीके से सुखाना है, इसमें थोड़ा सा भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, पानी का मात्रा बिल्कुल ही नहीं रहना चाहिए। इसको इतने अच्छे तरीके से सुखाना है कि बिल्कुल ये सूख जाए, हाथ में ऐसे मसलने पर जो है ये पाउडर बन जाए। तो आपको इतने अच्छे तरीके से इसको दो दिन, तीन दिन, चार दिन, क्योंकि टमाटर में जो है पानी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो आपको इसको क्या करना है कि बहुत ही अच्छे तरीके से पूर्ण रूप से इसको सुखा लेने हैं। जब आपका टमाटर सूख के तैयार हो जाता है, फिर आपको इसको क्या करना है कि आपको इसको अच्छे तरीके से ग्राइंडर में जो है इसको क्रॉस कर लेना है, यानी कि ग्राइंडर में इसको पीस के इसका महीन पाउडर बना लेना है। जी हाँ दोस्तों, जो भी टमाटर आपने सुखा के रखा था उसको ग्राइंडर से पीस के आपको अच्छे तरीके से पाउडर बना लेना है। और इस पाउडर का यूज जो है बहुत जगह पे होता है, आप अपने घर पे भी यूज कर सकते हैं, इसको आप सेल भी कर सकते हैं, यानी कि अपने बिजनेस के तौर पे आपको तो सेल करना है तो आप इसको जो है इसको अच्छे तरीके से अगर पाउडर तैयार करते हैं तो ये पाउडर जो है मैं आप लोगों को बता दूं, चिप्स वाले जो होते हैं, पिज्जा बनाने वाली जो भी कंपनियां होती है या फिर फूड प्रोडक्ट जो भी कंपनी बनाती है, वो जो है वो टमाटर का फ्लेवर डालने के लिए टमाटर का पाउडर के यूज करते हैं। तो वो लोग जो है मार्केट से टमाटर का पाउडर खरीदते हैं। तो उसमें आपको क्या करना है कि आपको टमाटो का पाउडर जो है वो बना के और आप जो भी वेबसाइट आपको अच्छे लगे, आप फ्लिपकार्ट पे भी डाल सकते हैं, अमेज़न पे भी डाल सकते हैं। आप ये काम करने के पहले अगर आपको भरोसा नहीं हो रहा है, आप एक बार अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे जो है एक बार आप विजिट कीजिए, वहाँ पे टमाटो पाउडर केवल आप लिख के सर्च कीजिए, देखिए कितना सारा जो है वहाँ पे प्रोडक्ट आपको आता है। टमाटो पाउडर वहाँ पे बहुत ज़्यादा सेल हो रहे हैं। आपको बस यही करना है, आपको बस पाउडर बनाना है और पाउडर बना के बस यहीं पे आपको सेल कर देना है, यानी कि प्रोडक्ट आपके घर में तैयार होगा और आपके घर से सेल भी हो जा रहा है, आपको इसको बेचने के लिए कहीं लेके जाना नहीं पड़ता है, क्योंकि प्रोडक्शन करना बड़ी बात नहीं होती। प्रोडक्शन करने के बाद जो है उसका प्रोडक्ट जो बन के तैयार होता है उसको सेल करने में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। तो मैं आप लोगों को जिस कंसेप्ट से बता रहा हूँ, इसमें आप लोगों को प्रोडक्ट बनाने में भी कोई दिक्कत नहीं है और उसको सेल करने का भी कोई टेंशन नहीं है। तो दोस्तों इस तरीके से आप पाउडर बनाइए, उसका पैकेट जो है टमाटो का टमाटो पाउडर का पैकेट जो है वो आप मार्केट से खरीद सकते हैं। छपा छपाया पैकेट आपको जो है वो केजी के हिसाब से या फिर पीस के हिसाब से आपको मिल जाएगा। आप उसके वेट के अनुसार 100 ग्राम, 250 ग्राम, 200 ग्राम, आधा केजी, एक केजी, आप जितने का पैक बनाना चाहते हैं आप उस तरीके से वहां से पैकेट खरीदिए, पाउडर उसके अंदर फिल कीजिए, उसको अच्छे तरीके से सील कर दीजिए और मार्केट में सील कर दीजिए। बस आपको इतना ही करना है, टमाटर मार्केट से खरीदना है, सुखाना है, पाउडर बनाना है और पैकेट भर के आपको सेल कर देना है। अगर कोई बड़ी कंपनी से आपका जो है टाई अप हो जाता है तो आपको ये पैकेट भी नहीं भरना पड़ेगा, केवल आपको जो है उसका पाउडर बनाना होगा और उसका बड़ा बड़ा जो है वो बोरी सील करके और जो है डायरेक्ट कंपनी में सेल कर देना होगा। तो पहले आपको इतना बड़ा नहीं सोचना है, बस आपको बिजनेस को शुरू करना है छोटे लेवल से। बस छोटे लेवल से आप शुरू कीजिए और छोटे लेवल से शुरू करके आप इसको फ्लिपकार्ट और अमेज़न पे डाल दीजिए। ऐसे नहीं होता है तो आप रेस्टोरेंट वालों को, किराने दुकान वालों को आप मतलब मार्केट में भी इसको सेल कर सकते हैं, क्योंकि इसका खपत बहुत ही ज़्यादा होता है और नाना प्रकार के डिशेज बनाने में इसका यूज जो है वो घरों में किया जाता है। तो दोस्तों आप इस तरीके से करके एक छोटा सा प्रयास है आपका बिजनेस जो है शुरू कराने का। इस तरीके से करके आप जो है वो कम पूंजी के साथ जो है आप एक छोटा सा बिजनेस शुरू कर सकते हैं, अपना प्रोडक्ट बना सकते हैं। अगर क्वालिटी बेस्ड प्रोडक्ट अगर आप देते हैं मार्केट में तो आपका नाम जो है मार्केट में अच्छा रहेगा और आगे आप कोई भी प्रोडक्ट बनाएंगे तो अच्छी तरीके से जो है मार्केट में सेल होगा। बिजनेस आइडिया आप लोगों को कैसा लगा वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा। मिलेगा नए बिजनेस वीडियो में कुछ नए बातों के साथ, तब तक के लिए दीजिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।